और ये सस्ती लोकप्रियता को देखते हुए ये काम किया गया है। इस प्रकार से अगर कोई हत्या करता है कस्टडी में तो सवाल तो उठने लाजमी है। और इस तरह का लग रहा था कि एकदम स्क्रिप्टड है।
पंद्रह अप्रैल को माफिया डॉन Atiq Ahmed और उसके भाई अशरफ की पुलिस कस्टडी में गोलियां मारकर हत्या कर दी गई। यह घटना तब हुई जब पुलिस अतीक और अशरफ को मेडिकल जांच के लिए अस्पताल लेकर जा रही थी। हालांकि अब इस घटना को लेकर योगी सरकार और पुलिस प्रशासन पर सवाल उठने लगे हैं। बिहार के डिप्टी सीएम ने सरकार पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि यह सब सस्ती लोकप्रियता के लिए किया गया है। सारा घटनाक्रम पहले से ही स्क्रिप्टड था।
देखिए, जो लोग भी अपराधी हैं या अपराध है, अपराध या अपराधी से हम लोगों को या मेरे को खासतौर पर कोई सहानुभूति नहीं है, लेकिन इस देश में कानून है और अगर अपराध का खात्मा होना चाहिए तो उसके लिए कानून और संविधान है, कोर्ट है, इसके ज़रिए होता है। हमने इस देश में देखा है कि प्रधानमंत्री की भी हत्या, हत्यारों का ट्रायल हुआ और सज़ा मिली। और यूपी में जो हुआ, अगर आप देखें तो ये अतीक जी का जनाजा नहीं बल्कि ये जनाजा जो था कानून का जनाजा जो है वो निकला है। और हम आपको बता दें कि यूपी जो है कोर्ट में, यूपी जो है पुलिस कस्टडी में सबसे ज़्यादा अगर हत्या हुई है तो यूपी में हुआ है। पुलिस कस्टडी में अगर कोई हत्या हुई है तो यूपी में हुआ है। और ये सस्ती लोकप्रियता को देखते हुए ये काम किया गया है। तो सब लोग जान रहे हैं कि यूपी में किस प्रकार का शासन जो है वो चल रहा है। अगर यही कहीं दूसरे विपक्षी दलों के राज्य में होता कि कस्टडी में इस तरह से गोली मार देना, ये कहीं से भी सब लोग जो है चुप नहीं रहते, हल्ला और मचाते, ह्यूमन राइट्स आती, सुमोटो लिया जाता, लेकिन आज तक कहीं नहीं देखा जा रहा। हम आपको फिर भी क्लियर करते हैं, चाहे अतीक हो या उनके परिवार हो, ठीक है, हत्यारा हत्यारा होता है, कोई हमदर्दी नहीं होनी चाहिए, लेकिन इस प्रकार से अगर कोई हत्या करता है कस्टडी में तो सवाल तो उठने लाजमी है। और इस तरह का लग रहा था कि एकदम स्क्रिप्टड है।
ना आपको लगता है करवाया गया है? आपको लगता है ये हुआ नहीं है, करवाया?
क्या स्क्रिप्टेड क्या कह रहे हैं हम? हम तो बोल रहे हैं ना भाई, ठीक है, अपराध अपराधियों का खात्मा होना चाहिए, उसके लिए तरीका है ना भाई।
बिहार से शुभम निराला की रिपोर्ट, UP Tak.